एक लंबे समय से रेमेट उसीजा के डान्स फिल्म को लेकर संस्पेंस बना हुआता है लेकिन इस संस्पेंस को हाली में खतम करते हुए इसके नाम की घोशना की गई थी इसके साथ ही वरू धमन का पहला लुक भी लोगों के सामने पेश किया गया था वरू धमन के लुक को लोगों ने काफ़ी जादा पसंद किया लेकिन अब इस फिल्म से जुडी अबनेत्री शरदा कपूर का भी पहला धमाकेदार लुक सामने आ गया है जिसमें काफ़ी ज़्यादा शांदार लग रही है इस लुक के सामने आते ही यह यह काफ़ी जादा व फिल्म में वरुन धवन के अपोजिट अबनित्री केटरिना कैफ नजर आने वाली है। लेकिन खबर आई थी कि केटरिना कैफ ने ये फिल्म भारत की कारण छोड़ दी थी। हाला कि इस बात को केटरिना कैफ ने सही नी ठराया। इसे पहले वरुन धवन शरदा कपूर की जोड़ी हमने रैमिर उजुजा की फिल्म एवी सीडी टू में देख चुके हैं। फिल्म सो करोड से उपर की कमाई की थी और दश्कों को खूब जादा पसंद भी आई। लेकिन अब यही जोड़ी हमें वरुन धवन के साथ स्ट्रीट डांसर फिल्म में नेजर आने वाली है। तो दोस्तो इस बारे में आपकी क्या राय है और स्ट्रीट डांसर फिल्म से जुड़ा शर्दा कपूर का यह पहला लुक आपको कैसा लगा नीच देगे कमेंट सेक्शन के दिरिये हमें जरूर अपनी राय दें।